Hello everyone, good afternoon, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोपहर का वक्त हो गया है, करीब बारह बज के और पैंतालीस मिनट का टाइम है और यहाँ पास मैं रख दी थी दाल बनने के लिए। दाल पहले बन चुकी है और अब मतलब चावल रख देती हूँ बनने के लिए, उसी कुकर को खाली कर कर। तो अच्छे से धुलाई कर लेती हूँ चावल को दो तीन बार। वैसे घर का चावल है, इतना ज़्यादा ख़राब नहीं रहता है, पर दो तीन बार अच्छे से ना साफ़ करने के बाद कुकर में फटाफट से बनाते हैं चावल। सब लोग ना खाने का वेट भी करने लगे थे क्योंकि टाइम भी हो गया था और ब्रेकफास्ट ना आ, किसी किसी का जल्दी हो गया और किसी किसी का ब्रेकफास्ट हुआ भी नहीं था, इसलिए जल्दी से मैंने यहाँ पास रख दिया है खाना बनने के लिए। नहीं तो, तो एक बजे के बाद ही रखती हूँ, तो आज जल्दी थोड़ा सा रख दिया था। चलिए बस दाल बन गई है, चावल बन जाए फटाफट से जो ये बर्तन सर्तन है इनको भी लगा देती हूँ। और फिर इसके बाद थोड़ा सा सलाद वलाद कट करना है और फिर खाना लगा देना। इसी बीच ना खाना बन भी जाएगा, तब तक मैं बर्तन सर्तन वाला काम ही वाला कंप्लीट कर लेती हूँ, क्योंकि अभी फ़िलहाल फिर लंच के बर्तन हो जाएंगे तो धुलना पड़ेगा, इसलिए तो चलिए जल्दी से लगा देते हैं। और आज ना लाइट भी थोड़ा सा परेशान कर, जैसे देख सकते हैं ना, अब जब मतलब लाइट नहीं है तो वीडियो ना अच्छे से शूट नहीं हो पाती है। तो चलिए कोई बात नहीं, इसी बीच चावल बन गया था और आज जैसे डिब्बा मैंने खोल के देखा रोटी का, था ना रोटियां ख़त्म थी, दो चार रोटियां बना देती हूँ, जिसको अगर खाना होता है किसी को तो खा लेते हैं, ज़्यादा नहीं बनाना है, बस दो चार ही बना कर रखना है। नहीं तो कैसरोल मैं सुबह जब रोटियां ब्रेकफास्ट के लिए बनाती हूँ तो एक्स्ट्रा थोड़ा सा बना के रख देती हूँ कि एक्स्ट्रा रखी रहेंगी, कभी भी जिसको भी खाना हो तो खा लेते हैं। तो फ़िलहाल आज ना ख़त्म हो गई थी, ज़्यादा मैंने नहीं बनाया था। चलिए दो चार रोटियां सेकते हैं, इसके बाद फिर लगाते हैं खाना। सब्जी सुबह की ही रखी हुई है, तो सब्ज़ी बनाने की फ़िलहाल दोपहर में ज़रूरत नहीं पड़ती, तो जो ब्रेकफास्ट में बनती है वही पूरे दिन ना सब्ज़ी चल जाती है। तो बस रोटियां ही बनानी थी और चावल दाल। इसके बाद खाना पीना हमारा कंप्लीट हुआ और इसके बाद लगे हाथ ना फटाफट से मैं बर्तन भी साफ़ कर लेती हूँ। तो शाम तक के लिए ना जो फुर्सत रहेंगे फिर वही चाय का टाइम हो जाएगा कपड़े सपड़े फोल्ड करने का। तो फ़िलहाल जो किचन का काम है ना कुछ टाइम तक के लिए रुक जाएगा, फिर तो शाम होगी तो फिर शाम को कुछ ना कुछ बनाना पड़ता है बच्चों के लिए। तो चलिए जल्दी जल्दी से साफ़ कर लेते हैं। ज़्यादा बर्तन नहीं थे क्योंकि कुछ ज़्यादा ऐसा कुछ बना भी नहीं था, क्योंकि सब्ज़ी पहले से ही बनी रखी हुई थी, बस रोटियां मैंने सेक ली थी, चावल दाल, तो इसलिए ज़्यादा बर्तन भी नहीं हुए थे। मैं यहाँ पास कुछ बोल रहा था, फ़िलहाल अभी मुझे याद नहीं कि यहाँ पास वो क्या बातें कर रहा था। चलिए किचन भी फटाफट से ना क्लीन कर लेती हूँ। तो बस उसे तो मैंने गैस वैस पूरा स्टॉप मैंने पहले ही साफ़ कर लिया था, बर्तन धुलने से पहले ही। बस लास्ट में एक कपड़ा थोड़ा सा और मार देती हूँ, जहाँ जहाँ पानी मतलब रह गया होगा तो अच्छे से सूख जाएगा। चलिए किचन हो गया हमारा क्लीन। इसके बाद सीधे मैं मिल रही हूँ आप लोगों से शाम को, करीब साढ़े सात बजे का टाइम है। तो यहाँ पास मैं रख रही हूँ दाल बनने के लिए, रात के खाने के लिए। तो उड़द मूंग और चने साथ में मसूर की दाल, तो थोड़ा थोड़ा मैंने चारों दालों को ले लिया है, ज़्यादा नहीं, एक मुट्ठी के करीब।
सभी दालों को यहाँ पास डाल दिया है। ये हो गई मसूर की दाल, लास्ट में मैंने इसमें डाला है। अच्छे से धुलाई करके रख देती हूँ पकने के लिए, फिर रह जाएगा दाल में तड़का लगाने के लिए। तो यहाँ पर जितना पानी क्वांटिटी में चाहिए उतना मैंने ले लिया है। थोड़ा सा मतलब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, हल्दी, बाकी के और ना चीज़ें कुछ भी ऐड नहीं करने वाले, क्योंकि तड़का मैं आज बाद में लगाऊंगी। चलिए, और आज ना सब्जी वब्जी बनाने का कोई प्लान नहीं है, बस दाल रोटी और साथ में भिंडी का थोड़ा सा मैं यहाँ पास ना भिंडी के भरता बनाने वाली हूँ। इनकी अच्छे से मतलब जो मुझे सॉरी भुनाई तवे में जैसे कि आलू भूनती हूँ तो बस भिंडी को भी अच्छे से भून देना है। तो यहाँ पर जो मुझे भिंडी छोटी छोटी मैंने छाँट ली थी तवे में रख दी हूँ, उसके ऊपर से एक बर्तन रख दिया है ताकि उसकी जो गैस ना बाहर बिल्कुल भी ना निकले और भिंडी जले भी ना और अच्छे से भुन भी जाए। ऐसे सेम प्रोसेस में ना आप आलू भी भून सकते हैं, बहुत अच्छी से भुनती हैं और टेस्ट भी उनका अच्छा रहता है। जैसे कि आ, तो चलिए दाल में तड़का लगने के बाद सीधे मैं मिल रही हूँ आप लोगों से नेक्स्ट मॉर्निंग। फिर मैंने कोई वीडियो रात में कोई वीडियो शूट नहीं की थी। तो यहाँ पास सुबह सुबह का वक्त है, करीब छः बजने वाले होंगे फ़िलहाल। तो आ गए थे बाहर चाय लेके और बहुत अच्छा मौसम करके रखा था, शायद मतलब अगल बगल कहीं बारिश हो रही होगी, यहाँ तो नहीं हो रही थी, पर बहुत ठंडी ठंडी एकदम सी ना हवा चल रही थी। तो फ़िलहाल यहीं पास बैठेंगे, चाय पियेंगे और इसके बाद फिर चलते हैं किचन में वही ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। तो ब्रेकफास्ट में मैं बनाने वाली हूँ मिक्स वेज। तो यहाँ पास लौकी, कद्दू हो गया, साथ में गाजर और आलू, ये सभी प्रकार की जो सब्जियाँ मेरे पास रखी हुई हैं, तो इनको मैं थोड़ी थोड़ी सी ना सारी सब्जियों को इकट्ठा कर ली हूँ, बस हल्का हल्का सा, क्योंकि ब्रेकफास्ट के लिए सब्ज़ी ज़्यादा नहीं बनानी है, क्योंकि बच्चे ये सारी सब्ज़ी फिर नहीं खाते हैं। उनको ये सारी ना मिक्स वेज वाली जो सब्ज़ी होती है, ऐसे जैसे मैं बनाती हूँ बॉयल करके, इनको नहीं पसंद है, क्योंकि अगर कढ़ाई में तड़का लगा के बनती है तो अलग टेस्ट आता है। सिंपल मैं इनके लिए जैसे कि आ, मतलब ज़्यादा तेल मसाला नहीं चाहिए, आप बॉयल कर दो सब्ज़ी मुँह के लिए तो ये खा लेते हैं, फिर बच्चों को नहीं पसंद आता। तो चलिए कोई बात नहीं, बच्चों के लिए फिर बाद में कुछ और देखेंगे। इनके लिए मैंने ब्रेकफास्ट बनाया, इसके बाद लग गई हूँ क्लीनिंग के काम में। तो बच्चों का रूम थोड़ा सा मुझे ठीक ठाक करना है, दो दिन में तीन दिन में मतलब उस झाड़ू पोंछा तो डेली होता है, मगर दो तीन दिन में ना इसको थोड़ा सा कपड़े सपड़े हो गए बच्चों के, ये सारा ना थोड़ा सा मुझे ठीक ठाक करना पड़ता है। तो चलिए फटाफट से यहाँ पास बिस्तर पहले ठीक कर देती हूँ, इसके बाद कपड़े हो गए, स्टडी टेबल हो गई, ये सारी चीज़ों को थोड़ा सा ठीक ठाक करना है।
तो चलिए बिस्तर मतलब बेडशीट निकाल के मैंने नहीं झाड़ा है, बस कपड़े से ही अच्छे से इसको साफ़ कर दूँगी। एक टावल मैंने ले लिया है, टावल से भी अच्छे से साफ़ कर दिया है और सारा कुशन वुशन ना थोड़ा सेट कर देती हूँ। चलिए इधर का तो होता है काम ख़त्म, अब चलते हैं स्टडी टेबल की तरफ। तो यहाँ टावल टेबल फैली हुई हैं, तो पहले तो इनको हटा के यहाँ से फोल्ड करके रख देती हूँ। बस मतलब टेबल तो ठीक ठाक ही थी, बस थोड़ा सा मैंने व्यवस्थित कर दिया है। सारी चीज़ें इधर उधर जो रखी हुई थी तो यहाँ पास रख दिया है। और इसमें है टॉफ़ी की पैकेट, और टॉफ़ी तो ख़त्म हो गई है मगर रैपर्स बचे हुए हैं तो डिब्बे में पैक हो गए हैं, तो इनको फेंकना पड़ेगा डस्टबिन में। तो फ़िलहाल डिब्बे ही मैंने ऐसे ही रख दिया है, इसको किचन में लेके चलेंगे तो फिर डस्टबिन में डालेंगे। फिर इसके बाद बारी आती है थोड़ा सा यहाँ पास कपड़े उपड़े सारे ठीक ठाक करके रखने से। वैसे रखे तो ठीक ठाक ही थे मगर थोड़ा सा ऊपर नीचे ढंग से नहीं रखे थे ना, तो ऐसे ना फुल फुल एकदम टोकरियाँ लग रही थी, तो सारे को थोड़ा सा व्यवस्थित कर दिया दोनों साइड के दोनों के कपड़े। इसके बाद थोड़ा सा बुक्स वुक्स फैली हुई हैं जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, तो इसको ठीक ठीक ठाक करना है। तो दो से तीन दिन में ना ये जो बच्चों की रैक है इसमें सारा चीज़ें आप लोग देख सकते हैं ना कि इसमें बहुत सारी चीज़ें रखी हुई हैं। तो हफ्ते में करीब दो बार ठीक करना पड़ता है, तो मतलब अच्छे से सेट रहता है। इसके बाद बारी आती है किचन की, तो थोड़ा सा सारे कंटेनर्स ना इधर से उधर फैल गए थे जैसे कि देख ही सकते हैं। तो इसको थोड़ा सा ना सारी चीज़ों को रख देना है व्यवस्थित, तो सामने सामने चीज़ें वही रखनी है जो ज़्यादा यूज में आती हैं, बाकी के तो पीछे ही सारी चीज़ें रहती हैं जो हफ्ते में महीने में का और कम से कम मतलब यूज होती हैं। तो चलिए सारे मसाले जितने भी हो गए वो सामने मैंने पूरे रख दिए हैं। बाकी के जो डिब्बे मतलब छोटे मोटे जो डिब्बे हैं दाल वाल जिसमें थोड़ा बहुत बच जाती है उसको पीछे। इसके बाद लास्ट वाला है, इसको भी सेट कर दिया है सारे कंटेनर्स में एक बार में। वैसे भी कुछ कुछ निकालते हैं तो फिर फैल ही जाते हैं, पर चलिए फ़िलहाल एक बार तो किचन अच्छे से साफ़ हो गई है। इसी बीच मैंने कपड़े भी साफ़ कर लिए थे, घर का काम निपटाते निपटाते, तो इनको भी फटाफट से ना डाल देती हूँ। हवा तो अच्छी खासी चल रही थी पर धूप भी करके रखा था, मतलब इतना ज़्यादा धूप लग नहीं रही थी, आ, हवा चल रही थी उसके कारण। तो जो भी है ये कपड़े अच्छे से सूख जाएंगे, क्योंकि आजकल का मौसम ऐसे भी कभी भी चेंज हो जाता है। शाम टाइम तो खासकर बारिश होने लगती है, नहीं भी होती तो भी ऐसे बादल हो जाते हैं, धूप तो रहती नहीं है। इसलिए कपड़े वाला काम जब धुलो, आजकल का टाइम यही है, तुरंत फैलाना पड़ता है। तो गर्मी के सीज़न में हम शाम मैं शाम को ही फैलाती थी, मगर अब ऐसा नहीं है।
इसके बाद बारी आती है सबसे लास्ट में हॉल क्लीन करने का। बाकी का पूरा घर मैंने बेडरूम हो गया, बच्चों का रूम हो गया, किचन क्लीन पूरा कर दिया है, प्लेटफार्म पूरा, बर्तन सर्तन जिन्होंने ब्रेकफास्ट कर लिया, जिन्होंने नहीं किया है तो बना के पूरा खाना मैंने रख दिया है। सबसे लास्ट में बारी आती है बाहर का जो काम था, धुलाई उलाई करना, अब वो ने पूरा का कंप्लीट कर दिया है। बस रह गया ये तो फटाफट से इसकी बेडशीट मुझे झाड़ना है ना, थोड़ा थोड़ा कचरा सा मतलब हर जगह फैल जाता है और इसको बंद करके मुझे साफ़ भी करना था। पर इसके बीच में ना अभी मैं क्या क्या निकालूँगी अभी आप लोग देखिएगा। पहले तो एक सॉक्स निकला, बंद ही नहीं हो रहा था तो मुझे मैंने देखा कि आखिर मतलब बंद क्यों नहीं हो रहा। दूसरे साइड से नहीं बंद हो रहा था, उधर निकली मयंक की बॉल फंसी हुई थी। फिर इसके बाद अच्छे से झाड़ा ये लगा हुआ था एक झूला टाइप से है, इसमें फ्ला मतलब फूल मैंने डाल के रखे जो आर्टिफिशियल फूल होते हैं, फ्लावर होते हैं, इनको भी थोड़ा सा इसमें ना धूल जम गई थी तो अच्छे से साफ़ कर दिया है और फिर उसे झूले में डाल के ना और साइड में वहीं पास रख दूँगी। पहले मैं बीच में इसको लगा के रखी थी, पर एक बार ना बीच में लगाना निकालना थोड़ा सा मुश्किल था, इसलिए मैंने हटा के साइड में कर दिया। इसके बाद बारी आती है और फिर मतलब मैं कोई वीडियो शूट नहीं कर पाई, चाची लोग आई हुई थी घर से तो मतलब वीडियो नहीं बन पाई क्योंकि थोड़े टाइम के लिए वो लोग आई थी, तो उतने में ना वीडियो शूट करना और उन लोगों से बातें करना, तो मुझे लगा कि वीडियो शूट नहीं करना चाहिए, बस बातें उतना मतलब ज़्यादा टाइम मुझे मिला नहीं, इसलिए सब फिर जल्दी जल्दी से खाना पीना बनाया, सब लोगों ने खाना पीना खाया और उन लोगों का ना डॉक्टर के पास जाना था, इसलिए ज़्यादा वक्त नहीं था उनके पास, करीब एक डेढ़ घंटे का ही टाइम था, तो उतने में खाना पीना खाना बैठना बैठना यही टाइम निकल गया, इसलिए मैं वीडियो बिल्कुल भी नहीं शूट कर पाई थी। पर चलिए कोई बात नहीं, और बातें ज़रूरी हैं, वीडियो इतना वो नहीं है। फिर अब लोग चले गए हैं, उन लोगों को हॉस्पिटल जाना था, उनका मतलब तीन बजे का डॉक्टर के पास अपॉइंटमेंट था, तो लोग चले गए हैं। अब मेरी बारी आती है किचन क्लीन करने की और बर्तन साफ़ करने की। तो पहले तो पूरे बर्तन मैं इकट्ठा कर लेती हूँ जल्दी से, और जो भी थाली में कचरा उचड़ा है सारा मैंने एक प्लेट में डाल लिया है। इसको मतलब डस्टबिन मेरी फ़िलहाल आज बाहर रखी हुई है तो वहीं डाल के आऊँगी। इसके बाद बर्तन सारे इकट्ठा किए हैं सिंक में, और अब बारी आती है किचन क्लीन करने की। तो पहले मैं किचन साफ़ कर लेती हूँ जल्दी से और फिर फटाफट से लगे हाथ ना बर्तन साफ़ कर लूँगी। तो किचन साफ़ रहता ना तो फिर एक बार थोड़ा सा ना बर्तन साफ़ करने के बाद रहता है चलो कम से कम किचन साफ़ जल्दी काम में मुझे लगता है काम तो दोनों करना है, पर पहले किचन साफ़ कर लो और फिर बर्तन धो लो, तो मुझे लगता है कि जल्दी हो जाता है। तो चलिए कोई बात नहीं, अच्छे से साफ़ हो गया, गैस स्टोव अच्छे से साफ़ हो गई, प्लेटफार्म पूरा। अब बारी आती है बर्तनों की। बर्तन थोड़े से ज़्यादा हैं तो चलिए कोई बात नहीं, दस मिनट लगना था तो बीस मिनट लगेंगे। फटाफट से बर्तन क्लीन करते हैं और आज का जो रूटीन है मेरा वो ख़त्म होता है। कैसी लगी आप लोगों को मेरी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, और जो लोग मेरे चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फैमिली और फ्रेंड में ना वीडियो को शेयर किया करें और आप लोग लाइक किया करें, कमेंट किया करें। मिलती हूँ आप लोगों से।